हलो जिदी नमस्ते नमस्ते नमें वोक्स से बोल रहा था जब राज्यसावा में ये बिल पास हुआ इसको भेजा जाये का रास्टरवती के वहां आईन बनने के लिए तो अभी कैसा मैसूस करें मैं बहुत खश़ु हूँ कि आने वाले जो हमारी पिरिया है, जो हमारी भान बेठिया है, उन लोग को ये सब चीज से निजाद मूझे है। अपनी छोटी-छोटी चीज़ों के लिए उन लोग को तलाग दिया आता है। होई बूल करता है, उसके लिए तलाग। सबजी के ल तो उसके लिए तालाग, बाल में नमख ज्यादा हो गया तो उसके लिए तालाग, मतलब तालाग को मज़ाग बना कर लग दिया इन लोगों ने. सही में, और दूसरा सवाल ये था, कि आप विजबेंगल में रहती थी, और यहाँ पे जो CM है, वो भी एक महिला है, लेकिन राज्यसावा में जब ये बील पास हुआ, तो चिनमुल कॉंग्रेस इस बील को अपोस किया है. तो आप को क्या लगता है, कि ये जो इल कानून बनके आएगा, वेस्ट बेंगल में ये कितना इंप्लीमेंट होगा? देखिये, हमारी जो वेस्ट बेंगल के CM है, वो तो अपने हिसाब से राजनिती कर रही है, तो उनको मुस्लिम को लेकर उनको वोड़ बनाना है, अगर महिलाओं के तरफ खड़ी होती है, तो जितने भी मुस्लिम लोग है, उनका वोट नहीं मिलेगा, इसलिए वो सिचाप से बेठी ही है, इसलिए इसका भी रोज कर रही है, जब कानून बन जाएगा, वो बंगाल का कानून नहीं है, ये पूरे भारत देश की कानून बन रहा है, तो पूरे भारत देश में वो कानून चलेगा, कोई रोक नहीं सकता है, हम लोग चलाएंगे, जब मैं बंगाल में राती हूं, मैं चलाओंगी, मैं सब के उपर लागू करवाओंगी, अगर कोई नहीं करेगा, तो उसे अगर ज़रूरत पढ़ेगा, मैं ठाना तक पहुंचाओंगी, कोड तक पहुंचाओंगी. अच्छाओंगी, और क्या लगता है, कि ये तीन कालाग बंध होगा, अभी तो ऐसा ही हुआ है, कि ये नॉन बेलेबल ओफेंस है, और तीन साल तक इसका जेल भी हो सकता है, तो इस कानून में और क्या-क्या इंक्लूशन होना चाहिए, बोलके आपको लग रहा है, कि ताके ए मुस्लिम महिला को, और भी सामाजिक या बारिवारिक तोड से शुरक्सा मिल सके, कानून जो बना रहा है, तीन साल की सजा, तीन साल की सजा, एक्छिली आप उसको इस नजर से देखिए, कि जब बच्चे बदमाशी करते हैं, तो लोग माबाप उसे डगाते हैं, बेटा य कि सुधाने के लिए वो काम किया जा रहा है, तीनकि अगर किसी कोई तलाग देता कि मैं मैं तलाग दूँगा, जबरदस्ती जबरदस्ती लोग समझाने के भी कोशिश करेंगे, अगर एक को भी सजा हो जाती है, तो दूसरा डरेंगे, इस वजह से जो गैर कानूनी तरीके पीमेल से, बिसमेंगोल में, उनके लिए कोई खास आप कुछ कहना चाहेंगे, क्यूंकि आप पाफ साल तक लड़ी इसके लिए, और ऐसा ही भी हुआ है, आप जहां पे रहते हैं, पील खाना में, वहां पे आपके उपर भी बहुत तरह का प्रेशार, बहुत तरह की दवा आपको सहना पड़ा? मैं हर एक उस महिला की ये खड़ी रहूंगी, जो बैरग में है, तकलीफ में है, चाहे वो हमारी हिंदु बहने हो, या हमारी मुस्लिम बहने, कोई भी हो, और उसे मैं इंसाफ भी दिलाने की पूरी कोशिस करूंगी, उसे इंसाफ मिले, अगर मेरी बहने को अगर जबर्द की अगर वो लोग नहीं मालेंगे तो जबर्दस्ति फिर कानुन का सहारा लेना पड़ेगा, चीके देए, मजबूरन, लने,